This is video number 8 of circular motion, and this in this video we are going to study motion in a vertical circle. This is a very important topic जिसमें सर्कुलर मोशन और वर्क पावर एनर्जी का कॉम्बिनेशन कहते हैं। इसीलिए मैंने सर्कुलर मोशन को वर्क पावर एनर्जी के बाद लिया है, क्योंकि मैं इस, मेरे को सर्कुलर मोशन में ही इसको कंप्लीट करना था, तो इसलिए कि वर्क पावर एनर्जी के कॉन्सेप्ट इसके अंदर लगते हैं, इसलिए मैंने इसको वर्क पावर एनर्जी के बाद लिया है। आप देखना VERTICAL CIRCLE का क्या मीनिंग हुआ, पहले ये समझते हैं। इसको समझने के लिए मेरे पास कुछ पिक्स हैं, उसको जरा ध्यान से देखोगे आप। जैसे this, this one is the first pic. आपका एक जैसे पेंडुलम ये लटकता है ना, उसी तरह से ये, आ, इस, इस वाले पॉइंट से आप देखो जरा ध्यान से, इस वाले पॉइंट से ये एक पेंडुलम जैसी स्ट्रक्चर, ऐसे एक थ्रेड और ये एक बॉब यहाँ लटक रहा है, ठीक है। और इसको अब हमने यहाँ की तरफ जब मोशन देंगे तो ये क्या करेगा, ये यहाँ घूमेगा और इसको हम बोलते हैं VERTICAL CIRCULAR MOTION। आप देख सकते हो इसको किस तरह से, आप देखो, देखो ये आ गया। ये इसकी लेंथ एल हम लेने वाले हैं हमेशा। ये यहाँ से ये जो सर्कल ये बनाएगा, वो सर्कल जो बनेगा वो circle will be like this. ये ऐसा है जैसे ये अगर ये बॉब है, मैं छोटा ले रहा हूँ थोड़ा, ठीक है, ये it will complete a circle. आपको मालूम है इस सर्कल का जो रेडियस बनेगा वो उतना ही बनेगा जितनी ये लेंथ है इसकी। हम इसका जो डायामीटर वगैरह है उसको निग्लिजिबल ही स्मॉल मानते हैं। ये थोड़ी सी बातें हैं जो हम याद रखेंगे यहाँ, ठीक है, कि आपको फील हो VERTICAL CIRCLE का क्या मतलब हुआ, इसलिए मैंने ये डायग्राम्स थोड़ी सी ली हैं यहाँ। ये यहाँ से ये हिंज्ड है, ये इसलिए बताया है। फिर उसके बाद ये देखो ये ऊपर की तरफ जा रहा है and it is completing a circle. ये यहाँ पे ये जो पिक है ये दिखा रही है कि जैसे जैसे ये ऊपर जा रहा है तो ये एक सर्कल बनाता जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आगे, आगे देखो, ठीक है, ये कंप्लीट होगा सर्कल। अब it will complete a circle. ये देखो यहाँ पे कंप्लीट हो गया सर्कल, तो it will complete this circle. और इस सर्कल को स्टडी करने के लिए फिर हम चार पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, ये समझना है आपने, ठीक है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हम इस सर्कल को फोर इक्वल सेक्शंस में डिवाइड करते हैं, zero to ninety degree, ninety degree to one eighty degree, zero to ninety, ninety to one eighty, one eighty to two seventy, two seventy to three sixty, ठीक है। तो इसको चार सेक्शंस में डिवाइड करेंगे और फिर इसको, इसको जरा अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं। चाहे हम इसके नाम भी दे देंगे बाद में ए बी सी डी, ठीक है। तो और पहले हम देखेंगे ए से बी के बीच में क्या होता है, फिर बी और सी के बीच में क्या होता है, इसको पूरे को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। सर्कुलर मोशन है यहाँ, सर्कुलर मोशन है, आप देख रहे हो एनर्जीज भी चेंज हो रही हैं। आपका जो ये वाला सर्कल जो यहाँ पे है ये अपनी हाइट को भी चेंज कर रहा है, यहाँ पे वेलोसिटीज भी डिफरेंट होंगी, इसलिए एनर्जीज का भी कॉन्सेप्ट बीच में आएगा, ठीक है। उसको अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं एक एक बात को। पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले आप इस डायग्राम को जरा अच्छे से देखो। हमने क्या किया, हमने एक सर्कल लिया, आपको दिखाई दे रहा है सर्कल। इसका हमने माना कि कुछ देर के बाद ये एट पॉइंट पी पहुँच जाएगा, कुछ देर के बाद ये एट पॉइंट पी पहुँच गया, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या बनाया हुआ है, ये टेंशन आ गई टी, ठीक है, ये आ गया एम जी, इसकी फ्री बॉडी डायग्राम बनाइए। ये आ गया वेलोसिटी, आपको मालूम है हमेशा टेंजेंशियल होती है वेलोसिटी we, ये आ गया आपका टेंशन टी, ठीक है, ये एंगल थीटा होगा, ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा होगा, क्योंकि क्योंकि होगा थीटा, क्योंकि ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। जैसे ही मुझे ये पता चला फिर मैं बोलूंगा कि क्या हुआ, मैं देखो एक चीज लिखता हूं यहां पे, आपको समझ आएगा। मैंने लिखा T minus net force towards the centre कितनी है, टी माइनस, हमने इसको ब्रेक कर दिया, देखो इसने बड़ा अच्छे से ब्रेक किया हुआ है, वो भी मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो, ये देखो यहां पे क्या किया, देखो ये, ये आपने सीखना चाहिए वेक्टर्स में क्या, कि एमजी के दो कंपोनेंट बनाए, एमजी के दो कंपोनेंट बनाए और एमजी गायब कर दिया। अब हम एमजी गायब हम नहीं करते ना, हम एमजी गायब नहीं करते, लेकिन आपने इग्नोर करना है। अब हम मिटाने नहीं बैठ जाएंगे एमजी को, लेकिन हमने सब, सब समझने के टाइम पे हमने क्या मानना है कि अब उसके दो कंपोनेंट जो बने ना, एमजी साइन थीटा और एमजी कॉस थीटा, तो एमजी गायब कर दिया, एमजी का कोई रोल नहीं है अब। एक बार आपने जब ये बना लिया फिर आपका एमजी का कोई रोल नहीं है, ठीक है। तो यहां पे ये देखने वाली बात थी। तो नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर कितनी आई, net force toward centre is T minus M G cos theta, और हमें मालूम है कि जो नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर आती है डेट इज इक्वल टू क्या, that is equal to M V P square upon L. L is the length of the string जो हमने यहां यूज की है, M V P square upon L. ये आपको समझ आना चाहिए कि ये जो मैंने अभी आपको यहां से बात की, तो यहां से हमें पता चला कि जो टेंशन है ना वो किसके इक्वल आती है, प्लीज जरा ध्यान देना, वो किसके बराबर आती है, M V P square upon L plus M G cos theta, M G cos theta. ये बात आपने अच्छे से समझनी है, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है। देखो अब एक चीज और करते हैं, एनर्जीज को भी जरा कंपेयर करते हैं इस सेक्शन में। इस पॉइंट पे जब आपका बॉब बिल्कुल नीचे वाले पोजीशन पे है, ए पोजीशन जिसको मैंने नाम दिया था पहले, जब ए पोजीशन पे होगा उस समय हमने मान के चल रहे हैं कि यहां पे हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी को इस लेवल पे जीरो मानते हैं, ठीक है। इस लेवल पे हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी को अगर जीरो मान लें, क्योंकि आपको एक रेफरेंस लेना पड़ता है पूरे एनालिसिस के लिए, अगर हम इसको जीरो मान लें तो आपको एक बात बड़ी क्लियरली नजर आनी चाहिए कि इस पॉइंट पे आपकी पोटेंशियल एनर्जी तो जीरो हो गई, काइनेटिक एनर्जी कितनी आई, half M V A square, ठीक है। इसको, इसको कई बार हम वी एल भी लिख सकते हैं, वी एल मतलब lower most point, V L मतलब लोअर मोस्ट पॉइंट, तो लोअर मोस्ट पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी ये आ गई। फिर इक्वल टू, इक्वल टू करने के लिए अब इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी, इस, इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, लोएस्ट, लोअर मोस्ट पॉइंट पे जीरो, वो तो पहले ही बताया आपको, इस लेवल पे जीरो मान रहे हैं। इस पॉइंट पे जो नेक्स्ट पी पॉइंट है उस पॉइंट पे आपकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, हाफ M V P square, half M V P square. और जो काइंड पोटेंशियल एनर्जी होगी वो कितनी होगी वो लिख रहा हूँ मैं, जरा ध्यान देना, ठीक है। उस पोटेंशियल एनर्जी को लिखते हैं। वो पोटेंशियल एनर्जी लिखने के लिए मुझे इसकी हाइट चाहिए कि ये कितनी हाइट पे है। तो मैंने सबसे पहले ये यहाँ मार्क किया, ये टोटल एल था, ये लेंथ एल है। आपको मालूम चल गया कि ये जो है ये एल कॉस थीटा बन गया, this will be L cos theta. कौन कितना पोर्शन, इतना, this is L cos theta. लेकिन जो हाइट है इसकी, किसकी, पी पॉइंट की, that will be L minus L cos theta, and that is why, that is why the potential energy here will be M G L one minus cos theta. आप ऐसे लिख लो। इस पॉइंट पे kinetic energy half M V A square, ठीक है, V A square plus zero भी लिख देता हूं कि gravitational potential energy is zero. इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे हाफ एम, ये आपको पता होनी चाहिए हर पॉइंट पे कितनी कितनी पोटेंशियल एनर्जी है, half M V P square plus, अभी मैंने बताया आपको, कर लो वो, ये कितना है एल कॉस थीटा, लेकिन हाइट जो हमें निकालनी है वो ये चाहिए कि ये कितना ऊँचा हुआ। हमें पता है क्या निकालना है, हमें निकालना है कि वो कितनी हाइट उसने गेन की, मतलब मुझे ये निकालना था कि ये कितना ऊँचा है यहाँ से, ठीक है, that will be equal to this, ठीक है, this will be equal to this. तो इसका आंसर क्या आएगा, M G L one plus cos theta, one plus cos theta. इसको थोड़ा लिख लेना अच्छे से, कुछ नहीं मुश्किल है इसके अंदर, क्योंकि ये जो हाइट है, ये जो हाइट इसने गेन की है पी पॉइंट तक पहुँचने में, that is, that is L one plus one minus, it should be minus, yes, one minus, minus आएगा यहाँ, ये माइनस आएगा यहाँ, ठीक है, one, one minus L into one minus cos theta, ठीक है, ये इसकी हाइट है। तो इसको एम जी से मल्टीप्लाई कर दो तो आपका क्या बन जाता है, आपकी पोटेंशियल एनर्जी बन जाती है। तो ये छोटा सा एनालिसिस था जो आपको अपनी कॉपीज पे लिख लो। इंपॉर्टेंट इक्वेशन ये है जिसको हम डिस्कस करने वाले हैं, टेंशन वाली, ठीक है। एनर्जीज हम बाद में वेलोसिटीज वगैरह कैलकुलेट करने के लिए यूज करते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट जगह क्या क्या वेलोसिटीज होंगी, उसको हम उस पर्पज के लिए यूज करते हैं। तो पहली बात तो हमें ये समझ आ गई ये किस तरह से हमने इसका एनालिसिस करना है। मैंने थोड़ी सी कैलकुलेशन आपको करके दे दी है।
देखो ये सर्कल मैंने यहाँ बना दिया, जैसे कॉपीज पे आपने बनाना है, ठीक है। आपको एम जी नीचे फोर्स लग गई, ये आ गया इधर, फिर आप दिखा सकते हो यहाँ पे मैं फ्री बॉडी डायग्राम बना रहा हूँ, इसमें वेलोसिटी दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट मुझे मालूम है इस पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी होगी, वी पी, क्योंकि इस पॉइंट को हम पी मान के चल रहे हैं, ठीक है, इस पॉइंट को पी मान के चल रहे हैं, लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो, अब आपने ये समझना है कि जब मैं इसके कंपोनेंट बनाऊंगा किस तरह से बनाऊंगा, ये ज़रा देख लो आप। ये आ गया आपका इस तरह से। हमने एक बात और याद रखना, जब हमने, मैंने आपको सर्कुलर डायनामिक्स की बात बताई थी ना, तब मैंने आपको बोला था जब भी हमने इसको रिजॉल्व करना है ना, तो हमने क्या करना है, हमने सेंटर की तरफ जो लाइन जा रही है ना उसकी डायरेक्शन में हम रिजॉल्व करें तो हमारे लिए थोड़ा एनालिसिस सिंपल हो जाता है। इसलिए अगर आपने रिजॉल्व करना है तो आपने एक्स एक्सिस किसको माना, आपने एक्स एक्सिस किसको माना, ये जो अलोंग the centre है, मतलब ये वाली लाइन, ये जो लाइन है इसको, ठीक है, इस लाइन को और इसके परपेंडिकुलर, इसलिए ये एंगल थीटा आ गया ये वाला। जब ये एंगल थीटा आया, आपको मालूम है बड़े अच्छे से कि नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर कितनी बनी, नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर बन गई टी माइनस एम जी, मैंने पहले भी बता दिया ये सारा, T minus M G cos theta equal to M V P square upon, क्या M V P square upon L, L is the length of the string, ठीक है, एल इज द रेडियस, कुछ भी बोल सकते हो, आर भी लिख सकते हो रेडियस की जगह। तो इधर से आपका टेंशन जो बनी वो किसके बराबर आई, मैं जो आपको मेन बात बतानी है मैं अभी स्टार्ट करता हूं वो, T is equal to M G cos theta plus M V P square upon L, ये वही है जो हम पीछे से बात कर रहे थे। अब यहां पे जो बात करनी है, जैसे ही मैं इस सेक्शन में घुसूंगा ना, इधर बी से लेके सी के बीच में क्या होने वाला है, आपका थीटा एब्ट्यूज हो जाएगा, ग्रेटर देन 90 हो जाएगा, सेकंड क्वाड्रेंट हो जाएगा, और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है। और यहां देखने वाली बात यह है कि ए से लेके बी के बीच में आपकी टेंशन कभी भी जीरो नहीं हो सकती। This is very very important point, लिख के रखना है आपने कि ए और बी के बीच में आपकी टेंशन कभी जीरो हो नहीं सकती, क्योंकि एम जी कॉस थीटा तो, अ, एम, एम मास है, कभी नेगेटिव हो नहीं सकता, G ten value cos theta negative होता नहीं जीरो से लेके 90 के बीच में, M V, V P square, V P तो एक स्पीड है, वो कैसे नेगेटिव होगी, ठीक है। तो इसलिए टी जो है वो कभी भी, टी जो है वो ए से लेके बी के बीच में कभी भी जीरो हो ही नहीं सकता। लेकिन, लेकिन as we enter the, uh, B, region B C, region B C में जब हम पहुंचेंगे तो हमें मालूम है कि यहां पे थीटा की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन 90, ग्रेटर देन 90 में मतलब सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट मतलब कॉस नेगेटिव, और कॉस के नेगेटिव होते ही यही इक्वेशन आपकी क्या बन जाएगी, ये पार्ट आपका नेगेटिव हो जाएगा। और इसलिए याद रखोगे आप बी और सी के बीच में, इसलिए आपका जो टी है टेंशन यहां पे जीरो हो सकती है स्ट्रिंग की। और अगर टेंशन जीरो हो गई बी और सी के बीच में कहीं पे भी, बी और सी के बीच में टेंशन कहीं पे भी जीरो हो गई तो VERTICAL CIRCLE कंप्लीट नहीं होगा, VERTICAL CIRCLE कंप्लीट नहीं होगा। और क्या होगा वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। मैं आपको ये पोजीशन दिखाना चाहता हूँ एक्चुअली। देखो अगर कहीं पे देखो यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि अगर कहीं टेंशन जीरो हो गई, और टेंशन क्यों जीरो हो सकती है अगर आप देखो तो टेंशन इज इक्वल टू क्या है, M V square upon L plus M, एक minute, yes, M G cos theta. इसमें जो एम जी कॉस थीटा है ये नेगेटिव हो जाएगा जीरो, अ, नाइंटी और वन एटी के बीच में, तो ये नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि कॉस नेगेटिव हो जाएगा, और अल्टीमेटली ये चीज जो है वो जीरो हो सकती है। और जीरो होने पे क्या होगा वो ये पिक्चर दिखा रही है। ये देखो आपका स्ट्रिंग ही ढीला पड़ गया, उसके अंदर जीरो टेंशन का मतलब देखो, आप जीरो टेंशन का मतलब देखो इसके अंदर, ये मैं आपको दिखाना चाहता था इसलिए मैंने ये पिक्स आपके लिए ली है कि आप समझो कि इसका क्या मतलब हुआ। इसको बोलते हैं स्लैक पड़ गया आपकी स्ट्रिंग में, स्लैक, आपका स्ट्रिंग टॉट नहीं रहा। In these conditions, in these conditions this, this bob will not complete the VERTICAL CIRCLE. ये जो मास आपका है ये कभी भी VERTICAL CIRCLE कंप्लीट नहीं कर पाएगा अगर इसकी टेंशन कहीं पे जीरो हो गई। कहां पे, कहां पे 90 और 180 के बीच में कहीं पे, क्योंकि सबसे खतरनाक पोजीशन वही है, टेंशन वहीं जीरो हो सकती है। इस और, और टेंशन को बचाएगा कौन जीरो होने से? ये, ये, ये। और इसमें इ-, इस चीज को कौन बना रहा है? क्योंकि एम और एल तो बेचारे फिक्स आए हुए हैं, उनका तो कोई रोल ही नहीं रहा है। मेन चीज कौन है जो इस चीज को वेरिएबल बना रही है? वी। और ये जो वेलोसिटी है वो होती कैसे? जैसे अगर मैं यहां से 10 से वेलोसिटी से चला तो क्या होगा? 8, 7, 6, 5, 4, 3, सबसे कम वेलोसिटी कहां है? यहां। इसलिए सबसे डेंजरस पोजीशन कौन सी है? 180। तो 180 तक इसकी टेंशन जीरो ना हो, उसके बाद ये संभाल लेगा, क्योंकि उसके बाद इसकी कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी और ये पूरा सर्कल कंप्लीट कर लेगा। मेन चक्कर कहां का है? इस पॉइंट का, ऊपर वाले पॉइंट का। इसलिए यहां पे अब हम क्या बोलेंगे, हम सिंपल एक, एक नटशेल यहां कंक्लूड करते हैं। अब इस सारी बात को हम कंक्लूड करते हैं और एक बात बोलते हैं कि एक डायरेक्ट, अब बताओ यार, खत्म करो कहानी और एक बात बताओ कि सर्कल को वर्टिकली पूरा कंप्लीट करने के लिए, VERTICAL CIRCLE को कंप्लीट करने के लिए कितनी वेलोसिटी चाहिए इसको यहां से? मिनिमम वेलोसिटी कितनी दोगे यहां पे कि ये पूरा सर्कल कंप्लीट कर जाए? मिनिमम वेलोसिटी कितनी दोगे यहां पे कि ये पूरा सर्कल कंप्लीट कर जाए? तो मैं बोलूंगा उसके लिए यहां पे क्या होना चाहिए, इसको आप एल लिख लो अभी, या अगर आपने ए बी सी में लिखना है ए बी सी में भी लिख सकते हो। ये हाईएस्ट पोजीशन है, यहाँ पे आपकी वेलोसिटी को मैं वी एच भी लिख सकता हूँ। आपने जो लिखना है लिख लो, आप जो जिस जो भी जिस लैंग्वेज में लिखना चाहते हो। इसको मैं वी एल लिखूंगा। तो वी एल मिनिमम मैं निकालना चाहता हूं। मैं क्या निकालना चाहता हूं? वी एल मिनिमम, ठीक है। तो वी एल मिनिमम निकालूंगा, उससे पहले मैं देखूंगा कि यहां पे इस पॉइंट पे टेंशन जीरो ना हो। इस पॉइंट पे पहले टेंशन है किसके बराबर, देखो मैं लिख रहा हूं आपको समझ आएगा। T is equal to T H लिखता हूं, हाईएस्ट पॉइंट है ना। ये पहली बात लिखता हूं, for completing, for completing vertical circle T H should be greater than equal to zero. T H should be greater than equal to zero. For this, for this T H है कितना, आओ लिखें जरा टी एच किसके बराबर है। टी एच इक्वल टू है minus M G cos one eighty, M G cos one eighty, sorry M G cos one eighty. Cos one eighty कितना होता है? माइनस वन। यहां पे वन एटी है ना, इस पॉइंट के लिए थीटा की वैल्यू कितनी है? वन एटी। देखो ना, यहां से हमने थीटा लिया था, तो इसके लिए वन थीटा, थीटा कितना हुआ? वन एटी। तो one eighty degree minus M G plus M V square upon L. तो यहां से क्या मिल गया? M G must be equal to M V square upon L, क्योंकि टी एच जीरो है। अगर मैंने मिनिमम, मिनिमम वैल्यू निकाल रहा हूं ना, मिनिमम वैल्यू तभी है कि यहां अगर टेंशन टी एच कुछ हो तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर वन, एग्जैक्टली वन एटी पे जीरो भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यह भी याद रखना। पूरे exactly one eighty, one eight, one seventy nine पे भी हुआ तब भी कंप्लीट नहीं होगा सर्कल, लेकिन वन एटी पे जीरो होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो उसको आगे खींच के VERTICAL CIRCLE कंप्लीट हो जाएगा। एम एम कैंसिल हो गया, यहां से आपकी वी की वैल्यू पता क्या आई, ये वी एच आया। ये कौन सा वी आया, ये वी एच लिख लो यहां आप, वी एच आया। V H, V H should be equal to, इसको मैं लिखूंगा देखो V H minimum, V H minimum equal to क्या आया, V H minimum equal to क्या आया, वी एच मिनिमम। मिनिमम क्या, क्यों, क्यों लिखा मिनिमम, क्योंकि आपने जीरो, डायरेक्ट टी एच को जीरो मान लिया ना, ये है greater than equal to zero, तो टी एच की मिनिमम वैल्यू कितनी चाहिए आपको, जीरो, तो हमने जीरो ही ली, तो मिनिमम वेलोसिटी निकाल रहे हो उसकी वजह से, ठीक है। तो आप इसको इस तरह से लिख लो, तो V H, V H greater than, sorry, V H minimum equal to क्या आया, under root G L, under root G L. This is very very important कि यहां पे वेलोसिटी कितनी आनी चाहिए, अंडर रूट जी एल, यहां से निकाला हमने अंडर रूट जी एल, ये इंपॉर्टेंट है। यहां मैं एक बार दोबारा बता देता हूं आपको थोड़ा बेटर वे में। देखो इस तरह से आप टी एच जीरो लेके परेशान नहीं हो जाना, मुझे ऐसा लग रहा है। तो मैंने टी एच की वैल्यू क्या लिखी, ये तो आपको पता चलना चाहिए। टी एच इक्वल टू है माइनस एम जी, क्योंकि कॉस वन एटी माइनस वन होता है इसलिए minus M G plus M V H square upon L. इधर से मैं लिखूंगा, हमें मालूम है for completing the vertical circle, full vertical circle T H should be greater than equal to zero, ऐसे कर लो। तो minus M G plus M V H square upon L should be greater than equal to zero, ऐसे लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। एम एम कैंसिल हो गया, अल्टीमेटली आ गया आपका V H square upon L should be greater than equal to G, V H square should be greater than equal to G L, V H should be greater than equal to under root G L. वो कह रहा है भाई वी एच की वैल्यू जो है वो जी एल नहीं चाहिए, जी एल से ज्यादा या बराबर भी चलेगी। अगर बराबर होगी तो टेंशन बिल्कुल जीरो हो जाएगी, लेकिन उससे ज्यादा होगी तो टेंशन ज्यादा होगी, तो अच्छी बात है। तो V H should be equal to, तो अब मेरे को कोई पूछे मैं कहूंगा भाई वी एच की वैल्यू जो है फाइव से बड़ी होनी चाहिए, तो मिनिमम वैल्यू कितनी चाहिए आपको, फाइव। तो इसलिए हम लिखेंगे वी एच, मैं लिखूंगा V H minimum is equal to under root G L. ये आपकी फुल डेरिवेशन थी, ये आपकी वी एच की डेरिवेशन थी। अब मैंने एक्चुअली निकालना, वी एच पे तो पहुंचेगा तो इतनी उसको चाहिए, लेकिन वी एच का मैं कैसे बताऊं, मैंने तो नीचे से सर्कल भेज, मैंने तो नीचे से मास को भेजना है ना, तो मेरे, मेरी ड्यूटी क्या है कि भाई नीचे से जो तुमने भेजना है वो कितने पे भेजूं, तो अभी तो टेंशन बाकी है, तो अभी वी एल मिनिमम हम निकालना चाहते हैं। अब वी एच और वी एल का रिलेशन आपस में कैसे निकालें कि तुम्हें यहां पे वेलोसिटी कितनी चाहिए minimum under root G L, उसके लिए वी एल कितना होना चाहिए वो हम निकालने लगे हैं। आप देखना, मैं इसके लिए, अम, एनर्जी कंजर्वेशन यूज करूंगा, कैसे देखना जरा अच्छे से। Half M V L square equal to plus zero, plus zero क्यों, क्योंकि यहां पे ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। इक्वल टू पहले भी लिख के बताया मैंने आपको, equal to half M V H square plus M G two L, इसकी हाइट कितनी है टू एल, टू एल। एम सारे कैंसिल हो गए आपस में, एम सारे कैंसिल हो गए, और अल्टीमेटली आपका जो आंसर आएगा उसको बड़े अच्छे से करो। वी एच की जगह क्या डाल दो, अंडर रूट जी एल, ठीक है, अंडर रूट जी एल डाल दो, one by two V L square equal to half G L plus two G L.
जब आप इसको कैलकुलेट करोगे वीएल की वैल्यू मिनिमम क्या आई? मिनिमम क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि वीएच भी मिनिमम लिया ना आपने, तो वीएल मिनिमम इक्वल टू क्या आया? Under root five G L. ये वैल्यूज आपको दोनों याद भी होनी चाहिए। वीएल मिनिमम आपको कितना चाहिए? अगर आप under root five G L से फेंकते हो तो टेंशन यहां जीरो नहीं होगी, लेकिन यहां वेलोसिटी कितनी होगी? Under root G L. ये बात आपने याद रखनी है प्लीज, कि आप चाहते हो, आप चाहते हो कि आपका ये जो बॉल है ये पूरा VERTICAL CIRCLE कंप्लीट करे, इसके लिए अपर मोस्ट पॉइंट पे टेंशन जीरो नहीं होनी। आप, आप बोलोगे अपर मोस्ट पॉइंट पे तो इसका क्या? अरे भाई जब यहां जीरो नहीं होगी टेंशन तो यहां तो सवाल ही पैदा नहीं होता, यहां तो सवाल ही, पहली बात तो ये समझो, ठीक है। तो इसलिए हम अपर मोस्ट के लिए देख रहे हैं जो सबसे खतरनाक जगह है जहां जीरो होने का, जब वहां पे जीरो नहीं हुई तो फिर उससे पीछे तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इसलिए क्या कहा हमने कि, अ, इसमें क्या कहा हमने कि हम जब इसको under root five G L से नीचे से फेंकेंगे मिनिमम, ये हमने निकाला, और फिर हमारी टेंशन जो होगी ऊपर अपर मोस्ट पॉइंट पे वो जीरो नहीं होगी, और अपर मोस्ट पॉइंट पे टेंशन जीरो नहीं होगी तो VERTICAL CIRCLE कंप्लीट होगा, VERTICAL CIRCLE कंप्लीट होगा। तो आपने हर पॉइंट पे, मैंने बीच में आपको और भी चीज़ें बहुत सी बताई, मैंने कोई भी एक पॉइंट लिया था उस पे फिर आपको वो मैंने वहाँ पे कैलकुलेट करके बताई आपको एनर्जीज भी, वो आगे कैलकुलेशन में काम आती हैं, मैंने इसलिए वो वर्टिकल मोशन के अंदर इंक्लूड किया। लेकिन एक छोटी सी डेरिवेशन है जो आपने करनी है, बोर्ड के सिलेबस में नहीं है आपके, ठीक है, आपके बोर्ड के सिलेबस में नहीं है, इसलिए इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके सिर्फ, अ, आपको ये कॉम्पिटिटिव के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है इसमें, लेकिन न्यूमेरिकल्स अभी बाकी हैं, न्यूमेरिकल्स हम करेंगे। अ, यस, इसमें टेंशन यहाँ तक। और एक और बात मैं आपको बताता हूँ, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। यहाँ सारा किसने झमेला क्रिएट करके रखा था? थ्रेड ने, टेंशन उसी में। अगर कोई सॉलिड रॉड हो, अगर कोई सॉलिड रॉड हो, मैं इसको सेपरेट लेता हूं, अगर कोई सॉलिड रॉड हो और उसका VERTICAL CIRCLE कंप्लीट करवाना हो तो भाई उसमें तो कभी स्लैक आ ही नहीं सकता, उसमें टेंशन टूंशन कभी जीरो हो नहीं सकती, तो इसलिए फिर उसमें तो वो टेंशन नहीं, तो आपको फिर under root four G L से इसको, फाइव जी एल नहीं four G L, four G L से इसको यहां से अगर आपने भेजा तो ऊपर आपकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो, और अल्टीमेटली ऊपर वेलोसिटी एक बार जीरो होगी, ये क्रॉस हो गया तो अपने आप यहां आ जाएगा, कभी टेंशन जीरो होनी ही नहीं है। और under root four G L से अगर कभी भी फेंको, याद रखना एक बात, तो इधर आके टेंशन, इधर आके वेलोसिटी क्या हो जाती है, जीरो। अब लेकिन उस केस में जो पीछे आपको केस पढ़ाया उधर ऐसा से किस सिस्टम कभी आएगा नहीं। आप बोलोगे क्या वहां पे भी वेलोसिटी, वहां पे यहां तक पहुंचेगा ही नहीं, क्योंकि उससे पहले ही यहां पे कहीं पे अगर अपने under root four G L से फेंका तो कहीं रास्ते में ही उसकी टेंशन जीरो हो जाएगी और वहीं से वो स्लैक हो जाएगा, जो मैंने आपको अभी पिक्चर भी दिखाई। लेकिन अगर सॉलिड रॉड है तो ऐसी समस्या नहीं है, अगर सॉलिड रॉड है तो टेंशन वाली गेम है नहीं, स्लैक कभी आ नहीं सकता रॉड के अंदर, तो फिर ये इस तरह से ऊपर तक जा सकता है। इस बात को आपने अंडरस्टैंड करना है, this is the important concept कि अगर सॉलिड रॉड होती तो आपको under root four G L से ही फेंक के आपका काम बन जाएगा। उस समय हाईएस्ट पॉइंट पे आपकी वेलोसिटी क्या होगी, जीरो, और उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। एक और कंडीशन आपको बताता हूं कि अगर मान लो कि यहां पे कभी इस पॉइंट तक ही आपने इसको ऐसे ऑसिलेट करवाना हो, फिर तो ऑसिलेट ही होगा ना, फिर तो कंप्लीट सर्कल बनेगा नहीं, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे ये ऑसिलेट हो जाएगा इतने पे, तो यहाँ पे उस समय क्या होगा, टेंशन तो यहाँ जीरो होती नहीं, तो यहाँ पे उस समय क्या होगी, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और ये आगे नहीं बढ़ेगा। उसके लिए ये यहाँ से कितनी स्पीड पे चलना चाहिए वो अगर फाइंड करना हो तो आपको सिंपली फिर आपको फिर से क्या लगाना है, आपको, अम, ये फॉर्मूला लगाओ, क्या यहाँ पे half M V L square equal to इस पॉइंट पे देखो, इस पॉइंट पे वेलोसिटी मैंने जीरो ले ली, काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई, M G L, M M cancel, तो ultimately V L is equal to क्या आ गया, वी एल इक्वल टू क्या आ गया, under root two G L. तो मतलब अगर आप under root two G L से यहां से फेंकोगे, ध्यान देना प्लीज, यहां पे under root two G L से फेंकोगे, यहां वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, टेंशन यहां जीरो कभी नहीं होती भाई, याद रखो, और वेलोसिटी यहां जीरो होने का मतलब है ये आगे बढ़ेगा ही नहीं, ये आगे बढ़ेगा ही नहीं, ठीक है, तभी तो इतनी कम वेलोसिटी है ना, under root two G L, under root five G L पे ये, under root four G L पे क्या होगा, थ्री जी एल पे क्या होगा, ये आगे जाएंगे, यहां भी जाएंगे, यहां भी जाएंगे, लेकिन, लेकिन टेंशन जीरो हो जाएगी, वेलोसिटी जीरो नहीं होगी, वेलोसिटी जीरो नहीं होगी, गिर जाएंगे, नीचे गिर जाएंगे। इन बातों को प्लीज अंडरस्टैंड करो अच्छे से, जो जो मैंने बताया। डिफिकल्टीज होंगी तो हम ज़रूर लेंगे। एक बात हमने समझ ली कि अगर सिर्फ यहीं तक जाना हो, इस पॉइंट, कौन सा पॉइंट था ये हमारा, बी पॉइंट तक, तो बी पॉइंट तक जाना, टेंशन तो इसको ख़त्म कर नहीं पाएगी कभी भी, तो वेलोसिटी जीरो हो गई तो फिर तो आगे बढ़ेगा नहीं, सिंपल बात ये है। तो वेलोसिटी जीरो का मतलब रेस्ट पे आएगा और फिर ये वापस आ जाएगा, और फिर ये इधर ऑसिलेटरी मोशन हो जाती है, उसको अभी मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। लेकिन उसके लिए मिनिमम स्पीड कितनी चाहिए इधर के लिए, वो मैंने अभी डिराइव करके दिया आपको using, um, conservation of mechanical energy से, और under root two G L से इस स्पीड से ये जाएगा तो इसका काम बन जाएगा। तो ये इस पॉइंट बी तक पहुंचेगा जहां पे इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो, और आगे नहीं बढ़ेगा। ये बातें आपने अंडरस्टैंड करनी है, इक्वेशंस को अपने पास समझ के रखना है, ठीक है। एट एनी पॉइंट पी का जो मैंने आपको निकाल के दिया था उधर से सब कुछ क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो वो बेसिक कॉन्सेप्ट था। Thank you very much.